देखिए, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बोलना चाहूँगा कि आप लोग चालू होते हैं वीडियो को स्किप कर देते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि वीडियो को पूरा देखा कीजिए, क्योंकि आपसे जो है बहुत जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ रहती है, ऐसी खबर रहती है, छूट जाती है, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखिए। और अभी तक आपने अपने इस भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोगों से अनुरोध है कि आप अपने इस भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो वीडियो मैं काफ़ी शॉर्ट में बनाता हूँ ताकि आप लोग का आप लोग पूरा देख भी ले और ज़्यादा टाइम भी ना लगे। तो बिल्कुल ही मैच की डिटेल्स अगर आप देखना चाहें तो यहाँ पे देख सकते हैं और वहीं बात कर लेते हैं Team News की। तो एलेक्स एलेक्स स्मिथ जो कि है अवेलेबल है सिलेक्शन के लिए Manchester United की तरफ से। तो देखना होगा कि इनकी टीम मैनेजमेंट क्या फैसला लेती है, इनको खिलाया जाता है कि इस मुकाबले में या नहीं। हालांकि रिस्की हो सकते हैं, हालांकि खेल भी सकते हैं, दोनों ही बात है, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं। और यहाँ पे Solskjaer जिन्होंने बताया है कि Chris Smalling और Marcos Rojo और यहाँ पे Maraoune Fellaini जो कि अनअवेलेबल रहने वाले इस मुकाबले के लिए, तो इनको आप ट्राई ना करें, ये भी रिस्की हो जाएंगे। और यहाँ पे Eric Bailly जो कि रिटर्न हो गए हैं, सस्पेंड कर दिए गए थे तो suspension के कारण, और फिर रिटर्न हो गए हैं बैली। और यहीं बता दें याबेस बिस्मावा जो कि इंजरी के कारण डाउटफुल रहने वाले हैं यहाँ पे इस मुकाबले के लिए। और वहीं बता दें Bernardo और जोस इलिजक्यूडो जो कि injured हैं। और वहीं पे एलरिजा और Maty Ryan दोनों ही अवेलेबल नहीं होंगे, क्योंकि ये दोनों जो है एशियन एशियन कप जो चल रहा है उसमें खेलने के लिए गए हुए हैं अपनी कंट्री की तरफ से, तो ये दोनों ही आपके लिए रिस्की हो सकते हैं, इनको ट्राई मत कीजिएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों की जो प्लेइंग इलेवन रहने वाली इस मुकाबले के लिए। तो आपको बता दें यहाँ Manchester United की तरफ से De Gea आपको खेलते नजर आ जाएंगे, Young खेलते नजर नजर आ जाएंगे, Jones है, Lindelof है, Shaw है, Herrera है, Matic है, Pogba है, Lingard है, Rashford है और मैटिल है। तो ये प्लेइंग इलेवन रहने वाली है Manchester United की। और वहीं बता दें आपको Brighton की तरफ से आपको Button खेलते हुए नजर नजर आ जाएंगे जो कि इनके गोलकीपर हैं। और वहीं बता दें Montoya खेलते नजर आ जाएंगे, Duffy खेलते नजर आ जाएंगे, Dunk है, Bong है, March है, स्टीफ Stephens है और उनके बाद जो है Propper है, Locadia है, ग्रोस और मरी है। तो ये प्लेइंग इलेवन रहने वाली है Brighton की तरफ से। तो चलिए मैं बता देता हूँ आप किस प्रकार टीम बना सकते हैं इस मुकाबले के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे गोल कीपिंग सेक्शन की, जो आपके पास सेफ ऑप्शन रहने वाले हैं, गया और Button दोनों ही बेहतरीन प्लेयर हैं। और यहाँ पे मैथ्यू रन की बात करें तो बाहर हो गए हैं, इनको ट्राई मत कीजिएगा। अभी भी आप यहाँ पे देख लें तो यहाँ पे लगभग छः परसेंट लोगों ने इनको ट्राई किया, तो मत ट्राई कीजिएगा। De Gea ही आपके लिए सबसे सेफ ऑप्शन रहने वाले हैं हेड टू हेड और स्मॉल लीग के लिए। और वहीं बात करें डिफेंडर सेक्शन की तो साने Duffy आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे, लेकिन मैंने यहाँ पे इनको पिक नहीं किया। अगर आप ट्राई करना चाहें साने Duffy को ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पे क्रेडिट की इशू के कारण इनको ड्रॉप करना पड़ा। यहाँ से मैंने सो को लिया है, Young को लिया और उसके बाद जो मैंने तीसरा डिफेंडर लिया है वो लिया है Lindelof को। तो ये मेरे तीन डिफेंडर रहने वाले हैं। और अगर आप यहाँ पर ट्राई करना चाहें ग्रैंड लीग में तो बैली को ट्राई कीजिएगा, ये वापस आ गए हैं और खेलते हुए नजर आ जाएंगे। और वहीं मिडफील्डर की बात करें तो पॉल Pogba जो है डिफ़ॉल्ट चॉइस रहने वाले हैं, इनको यहाँ पे आप ट्राई कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने Martial को, तो ये दोनों जो मेरे हिसाब से डिफ़ॉल्ट चॉइस रहेंगे सभी की टीमों में, तो इन दोनों को यहाँ पे मैं लेके चलूँगा। उनके बाद जो मैंने लिया है पास्कल ग्रोस, सोली March और Brighton की तरफ से देवी Propper को। तो आपको पता होगा कि चार प्लेयर एक टीम के तो हमें लेके चलने पड़ेंगे, इसलिए यहाँ से मैंने Brighton के जो है ये मिडफील्डर रख लिए हैं तीन। और वहीं बात कर लेते हैं फॉरवर्ड की, तो फॉरवर्ड में मार्कस Rashford और यहाँ पे ग्लेन मरी, तो ये मेरे चौथे प्लेयर हो गए मरी, जो कि Brighton की तरफ से अच्छे प्लेयर हैं, तो इसलिए यहाँ पे मैं इनको लेकर चल रहा हूँ। और वहीं मिडफील्डर में आप यहाँ पे अगर चेंज करना चाहें तो Lingard जो है ये खेलते नजर आ जाएंगे, इनको आप ट्राई कर सकते हैं। और उनके बाद जो है जुआन माता है और ऑप्शन फेलानी, आपको इनको आप ट्राई चाहें तो कर सकते हो। और वहीं बात कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की जो सेफ चॉइस है, तो सेफ चॉइस में पॉल Pogba आपके पास सबसे सेफ चॉइस रहने वाले हैं। और उनके बाद अगर आप ट्राई करना चाहें तो Martial को ट्राई कर सकते हैं। और उनके बाद जो आपके पास मार्कस Rashford हैं, तो यहाँ पे मैं पॉल Pogba और मार्कस Rashford के कॉम्बिनेशन के साथ जा रहा हूँ। अगर आप चेंज करना चाहें और सेफ बिल्कुल नहीं जाना चाहें तो यहाँ पे Martial को ट्राई कर सकते हैं। तो यही एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे, यहाँ पे सौ भी अच्छे ऑप्शन हो जाएंगे यहाँ, लेकिन अगर सबसे सेफ की बात करें तो ये दोनों कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सबसे सेफ चॉइस रहने वाले हैं। और मैं यहाँ पे जा रहा हूँ मार्कस Rashford के साथ वाइस कैप्टन के लिए। और अगर आप चेंजेस करना चाहें तो बिल्कुल टीम में एक चेंजेस जरूर कीजिएगा और अपने अनुसार कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी बिल्कुल जा सकते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ अपने भाई के इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को एक लाइक जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।